सिंग और दिसा सालियन की मौत का मामला मुंबई पुलिस की याचिका पर सुप्रीम कोर्ट में जाच के लिए पहुचा अभिनेता सुसान सिंग राजपूत और उनके पूरू प्रबंधक दिसा सालियान की मौत की मुंबई पुलिस की जाच की विस्तरित रिपोर्ट के लिए बुद्वार को सुप्रिम कोट में एक जन्हित याचिका दायर की गई है याचिका में दावा किया गया है कि मौत की दो घटनाएं आपस में जुड़ी हुई है क्योंकि दोनों की मौत की परिस्तिती सेम ही नजर आती है याचिका में कहा गया है कि सुशान सिंग राजपूत की मौत के बाद दिशा और सुशान की मौत के बीच कई तरह की साजिशे सामने आ रही है क्योंकि दोनों की संदिगत परिस्तितियों में ही मौत हुई है और दोनों अपने पेशेवर में काफी अच्छे थे मैं सफलता की उचाईयों पर था 28 वर्षिय दिस सालियान का निधन मुंबई के मलाड पस्टिम में 8 जून को एक अवासिय इमारत की 14 मंजिल से गिरने के बाद हो गया था इसी तरह सुशान सिंग राजपुत 14 जून को मुंबई के उपनगर बांदरा में अपने घर पर संदिग्द परिस्तितियों में मृत पाए गए मुंबई पुलिस विभिन पहलूं से मामले की जाच कर रही है याचिका में कहा गया है कि मुंबई पुलिस की जाच रिपोर्ट को देखने के बाद अगर सुप्रीम कोट को ये संतोज जनक नहीं लगता तो वो उसे मामले को केंद्रिय जाच बियोरे में भेज देगी याचिका में मुंबई पुलिस को निर्देश दिया गया है कि वे सुशान सिंग राजपूत के मामले की जाच कर रही है बिहार पुलिस का सयोग करें इससे पहले दिन में अभिनेतरी रिया चक्रवर्ती की याचिका पर सुनवाई के दोरान सुप्रिम कोट ने कहा था कि प्रतिभाशाली अभिनेता सुशान सिंग राजपूत की मौत का सच सामने आना चाहिए साथ ही न्याय मूर्ती हरी केश राय की एकल पीठने महाराष्ट और बिहार सरकार के साथ सथ सुसान चिंग राजपूत के पिता कृष्ण किशोर सिंग को तीन दिनों के भीतर अभिनेतरी रिया चक्रवर्ती की याचिका पर जवाब दाखिला करने का निर्देश दिया है परनेवाब